BhagatSingh का नाम भगत सिंह कैसे पड़ा? भगत सिंह का जन्म, शहीद आजम भगत सिंह का जन्म अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सात में पंजाब में हुआ। तो भगत सिंह का भगत सिंह कैसे पड़ा? क्योंकि भगत सिंह का जब जन्म हुआ उस समय भगत सिंह के पिताजी और दो चाचा जेल में थे। भगत सिंह के पिताजी सरदार किशन सिंह, भगत सिंह के एक चाचा सरदार स्वर्ण सिंह और भगत सिंह के दूसरे चाचा सरदार अजीत सिंह। जैसे ही भगत सिंह का जन्म हुआ तो घर में समाचार आया कि भगत सिंह के पिताजी को अंग्रेज सरकार ने रिहा कर दिया। अभी शाम भी नहीं हुई थी कि एक दूसरा समाचार आया कि भगत सिंह के चाचा सरदार स्वर्ण सिंह भी जेल से छूट गए। और दो दिन बाद तार आया, जो सरदार अजीत अजीत सिंह हैं वो मांडले की जेल में थे, जो अभी वर्मा में है। तो वहां से दो दिन बाद तार आया कि जिस दिन भगत सिंह का जन्म हुआ उसी दिन भगत सिंह के दूसरे चाचा सरदार अजीत सिंह को भी अंग्रेजों ने छोड़ दिया। तो भगत सिंह के परिवार में खुशियां बगानी मनाई गई और भगत सिंह की दादी ने कहा कि ये लड़का बड़ा भाग्य वाला है, तो इसका नाम रखना चाहिए भाग्यों वाला। वो भागों वाला से बिगड़ता बिगड़ता भगत सिंह नाम भगत सिंह का पड़ा। और ये तो भगत सिंह का जब जन्म हुआ तो भगत सिंह के परिवार के तीन सदस्य कैद से छूटे। भगत सिंह ने जब शहादत दी तो देश के तैंतीस करोड़ लोगों की भारत माता की बेड़ियां कटी।